तूइब मारीग, आज हमुआ लोग हिंदी ब्याकरन में लासिट्स के लिए अनुच्छेज ब्याकरन में हम लोग पड़ते हैं पातर लेखन निवदर लेखन और अनुच्छेज ब्याकरन तो निवर्ब्र का एक छोटा रूप अनुचेथ होता है, उसको एक पाइड़ाग्राफ जिसको कहते हैं, उसी को हिंदी में अनुचेथ राता है, तो पाइड़ाग्राफ में एक अनुचेथ में हम अपनी बातों को लिके, तो सबसे पहले हम जाने कि अनुचेथ लेखन बोत अनुचेथ लेखन निवर्ब्र का छोटा रूप है, निवर्ब्र जैसे लिते हैं, उसी को छोटा में अनुचेथ लेखन कहते हैं, इसमें यह आकार में छोटा होते हुए भी अपनी आप में पुरु होता है, आकार में यह छोटा होता है क्योंकि निवर्ब्र, निवर्ब अनुझे जाओ, लिखते जाओ लिखते जाओ, किसी हे जितना विश्कार में, रिखते होता है लेकिन उनुझेद में, हम उसको बहुत छूटा कःए लगते हैं उसी चीज को जिसको निब्त में हम बहुत बड़ा लेकेंगे, उसी को हम अनुभ्यद में छोटा नखते है. तो इसलिये अनुभ्यद के लीए जानने की बात है कि अनुभ्यद एले जिलेकेंगी या अगर आकार में भी छोटा होता है, निबन्प का यह एक चोटा हूँ होता है और निबन्प नए बिशय पक्ष भी पक्ष में रित ही आझता है इसमें उसके सबी पाहणु पर भ्याम देते हुए पाहणु पर चप्षण करते हुए और एक किजी एक पक्ष पर उसके आझता है जैसे हमारे सामने जो भी प्रस लख जो भी टोपिक आते हैं जो विशेवस्तु आ गया कि हमें इस पर लिखना है जैसे आज हम लिए एक विशेवस्तु की सिच्छा हमारी जरूरत इस पर हमें कुछ लिखना है तो हम सोचें कि हम क्या लिखें अनुछे लिखना में डिवन्दन लिखना अनुछे लिखना है तो शिच्छा हमारी जरूरत पर अनुछे लिखना है तो इसमें हमें भ्यान देने के लिए जो बात है वो क्या है विशेवस्त से संबंद बातों को संचेव में लिखना दियान देने के लिए ये बात ए पहलरें दूसरी है कि जहना कत will सके, तर्विक्ण या पक्षウि पक्षपर विचार कि नहीं करना है। कुछ द्यान देगी की बाते हैं, जिसमें एक है कि रिशर्स से संबधित बातों को संचेव में लिखना है, दूसरा है कि तर्क भिकातिया पक्षु भी पक्षुबर में लिजाएंगे, तीसरी बाते हैं कि अनुचे एक सो से एक सो पचीश सब्गों कारी होना चाहिए, हम अपनी बातों को एक अनुचेद में पुरा करेंगे, इसी को कहते हैं अनुचेद लेखन, तो हम देखें कि हमारे सामने आता है कि शिच्छा हमारी जरूदर, तो इस पर हम क्या लिख सकते हैं, शिच्छा हमारी अब में विशच से संब्दित बातों को एक अनुचेद में लिखना है, जैसे शिच्छा का आधुनिक जीवन में क्या बातो है, हम जामते हैं कि आचका जीवन बिना शिच्छा का जीवनी में, तो आधुनिक जीवन में शिच्छा का मपचाता महतो है, मतलब मुझना है कि उसके लिए सभी के लिए सिच्छा अनवाल हो गया है, उसके लिए जरूरी हो गई है, किसी भी समाज के लिए भी सिच्छा महत्व रखता है, और जो सिच्छित होते हैं तो अच्छे परे रिखे होते हैं, उनका समाज में भी बहुत समाज होता है, तो इस तरह से समाज उन्हें वक्या महत्व रखता है। इस वातों की चर्चा करते हुए हमें एक अनुच्य दिखना है जो सिच्छा हमारी जर्विलत पर दुगों किये। एक पर फिर्चे देखें कि अनुच्य देकर निवन्द का छोटा रूप है। यह अकार में छोटा रूते हुए भी अपनी आप में पूर्ण होता है। उसके सभी निवन्द में पाक्स दिखना पर चर्चा की जाती है ता तो उन्हें किया जाता। अनुच्य में यह सब बातें देली होती है इत बस समी पानिवों पर प्रबकास दापते हैं। और किसी पनद इसमें उचाखिया ताद़ हुए तब भी तब इसमें भी बक्स रहा हुता तब स्थें जेसे शिच्छा हमारी जरूनत तो इससे खळाभी बरहें जाएगे कि स्च्छा का क्या थर्ट रखता है कि जीवन में महत रखता है औप इसको यो एक वाल रखता है में देना है तो आज से लिए हमारी इतनी जनुरत है शिक्षा की हमें आभूने जीमन में क्या जनुरी है शिक्षा और इसके दिशे पर हम लोग लिखे लिए इसके बाद दो और टॉपिक पर लिखना है जिसमें छमा करना एक दैबर बुर्ण और एक है रातर आओ की शैर ये सबनों जानते हैं कि छमा करना एक दैबर बुर्ण होता है छमा करने की प्रविट्टी सभी में नहीं होती है यह एक दैबर बुर्ण है देवतान दौरा रात विसिस्ट बुर्ण जो किसी-किसी में होता है कि छमा करने के आप उसमें उच्छागा बुर्ण होता है तो ये क ये प्राताइटाल का मैं जलूरी है कि अध्युकृ एस तीम पिचनंद लिखना है और श्क्राणा बलकों अनुछयद लिखना है और अनुछयद लिखकर आपको लिखना है प्रियास की जिये, पिखने की कोशिश भी जिये, और बुप की सहरता भी जिये, माने रुप में भी जिया हुआ है, कोश्की सहरता भी जिये, और जिये धन्यवाद.